सो वेलकम बैक दोस्तों। अगर आपका एक से ज़्यादा कंपनियों का पीएफ है और आपको अपना पीएफ निकालना है तो पुरानी कंपनियों का पीएफ निकालने के लिए एक तरीका होता है सिर्फ, वो होता है आपको पुराने कंपनी का पीएफ अपने नई कंपनी के पीएफ में ट्रांसफ़र करवाना पड़ता है। ट्रांसफ़र होने के बाद ही आप नई कंपनी के थ्रू अपना पीएफ निकाल सकते हो, ठीक है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप पुरानी कंपनी का पीएफ नई कंपनी के पीएफ में ट्रांसफ़र करवा सकते हो। यहाँ पर चाहे दो कंपनी हो, चाहे तीन कंपनी हो, चाहे कितनी भी कंपनी हो, आप ईजिली ये काम कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को करता हूँ स्टार्ट। तो सबसे पहले आपको आना होगा इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, पीएफ की वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यहाँ पर आने के बाद सिंपली आप लॉगिन कर लेना, अपना UAN number, password, captcha code डाल के यहाँ पर लॉगिन कर लेना। इसके बाद दोस्तों ये वाला पेज आपके सामने खुलेगा। यहाँ पर सिंपली आपको आना है ऑनलाइन, यहाँ पर लिखा हुआ देखिए ऑनलाइन सर्विस, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद one member one EPF account, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको ये काम करना पड़ेगा, स्टेप वन ये करना है और स्टेप टू ये करना है। उसके बाद आपका जो ट्रांसफ़र है पुराने कंपनी का पीएफ नई कंपनी में वो हो जाएगा, ठीक है। स्टेप वन में क्या है, आपको यहाँ पर वो कंपनी सेलेक्ट करनी होगी, मतलब अपनी पुरानी कंपनी सेलेक्ट करनी होगी जिसका पीएफ आपको ट्रांसफ़र करना है, ठीक है। तो ये सर्च करने के लिए सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर अपना जो यूएन नंबर है उसको यहाँ पर डालना पड़ेगा, यहाँ पर डालना पड़ेगा। जैसे कि मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ, प्रीवियस कंपनी पे क्लिक करेंगे पहले, उसके बाद अपना यूएन नंबर यहाँ पर डाल देंगे, उसके बाद गेट डिटेल इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों ये वाला पेज आपके सामने खुलेगा। यहाँ पर देखिए एक कंपनी का जो पीएफ नंबर है वो आपको यहाँ पर दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों होता क्या है, जैसे ही अपना यूएन नंबर आप यहाँ पर डालते हो, उसके बाद यहाँ पर क्लिक करते हो, तो जितनी भी कंपनी में आपने काम किया होता है, जो भी आपकी पुरानी कंपनी होती है, उन सब की लिस्ट यहाँ पर आ जाती है, ठीक है। क्योंकि मैंने सिर्फ एक ही कंपनी में काम किया है पहले, अभी एक एक कंपनी में काम कर रहा हूँ और एक कंपनी मेरी पुराने वाली है, तो दो कंपनी होगी मेरी। तो मेरी पुराने वाली कंपनी का जो नंबर है वो यहाँ पर आ गया है, ठीक है। तो मुझे पुराने वाली कंपनी का ही अपने नई कंपनी में ट्रांसफ़र करवाना है, तो मैं क्या करूँगा, सिंपली यहाँ पर टिक करूँगा पहले, इस पर मैं सिंपली टिक करूँगा। यहाँ पर टिक किया मैंने, इधर इधर टिक कर दिया, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, यहाँ पर इस पर आपको क्लिक करना है, यहाँ पर टिक करना है आपको। चलिए मैं टिक कर लेता हूँ, यहाँ पर टिक कर दिया। इसके बाद आपको पेज को नीचे करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सिंपली गेट ओटीपी इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके रजिस्टर्ड नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी जा चुका है और ओटीपी को दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पर एंटर कर देना है। इसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है।
इसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर लिख के आ जाएगा कि आपने जो ओटीपी डाला था वो सक्सेसफुल हो चुका है और यहाँ पर दोस्तों हमारा सारा काम हो गया ख़त्म। अब हमें कुछ नहीं करना। कुछ टाइम बाद जैसे कि मान लीजिए दस दिन पंद्रह दिन बाद आप चेक करोगे अपने स्टेटस को तो वहाँ पर दिखा देगा कि भाई आपका जो पीएफ है वो ट्रांसफ़र हो चुका है। ठीक है, स्टेटस चेक करने के लिए सिंपली आप यहाँ पर ट्रैक स्टेटस पर इधर क्लिक करोगे, बता देता हूँ। यहाँ पर देखते हो यहाँ पे एक लिस्ट आ जाएगी कि भाई आपने ये जो पीएफ है वो का ये ट्रांसफ़र किया है इस कंपनी का, और यहाँ पर लिखा हुआ है एक डाउनलोड भी कर सकते हो आप पीडीएफ को, जिसमें लिखा होगा सब लोग कि आपने क्या क्या काम किया है। ठीक है दोस्तों, कौन सी कंपनी का पीएफ कौन से में ट्रांसफ़र किया आपने। दोस्तों ये था पूरा तरीका online pf transfer करने का, पुरानी कंपनी का पीएफ नई कंपनी में ट्रांसफ़र करवाने का, और दस दिन के दोस्तों अंदर अंदर ये ट्रांसफ़र हो जाता है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। इसके अलावा अगर आपको कुछ भी दिक्कत आ रही है तो कहीं भी कुछ समझ नहीं आ रहा तो कमेंट कर देना। वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कर देना। Thank you very much.